हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। मेरे YouTube channel study point eighty one में आपका स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम लोग उदासीनता वक्र के बारे में जानेंगे। अब हम लोग आज के टॉपिक की ओर चलते हैं। तटस्थता वक्र को उदासीनता वक्र, अनधिमान वक्र और इंडिफरेंस कर्व भी कहा जाता है। उदासीनता वक्र वह वक्र है जिसके किसी भी बिंदु पर उपभोक्ता को एक समान संतुष्टि प्राप्त होता है। यह वक्र दो वस्तुओं के विभिन्न संयोगों से बनाया जाता है और उपभोक्ता प्रत्येक संयोग से समान संतुष्टि प्राप्त करता है। अर्थात उदासीनता वक्र पर स्थित सभी बिंदु पर संतुष्टि का स्तर समान होता है। इस प्रकार दो वस्तुओं के विभिन्न संयोगों से प्राप्त बिंदु जो एक समान संतुष्टि प्रदान करती है को आपस में मिलाने से जो वक्र प्राप्त होता है उसे तटस्थता वक्र कहते हैं। अब हम लोग उदासीनता वक्र की विशेषताओं को देख लेते हैं, जिसमें से फर्स्ट है उदासीनता वक्र मूल बिंदु की ओर उन्नतोदर होता है। मूल बिंदु की ओर उन्नतोदर होने का प्रमुख कारण प्रतिस्थापन की सीमांत दर है। नेक्स्ट है उदासीनता वक्र दो वस्तुओं के संयोग पर बना होता है। उदासीनता वक्र की अगली विशेषता है उदासीनता वक्र किसी भी अक्ष को स्पर्श नहीं करता। यदि उदासीनता वक्र किसी अक्ष को स्पर्श करता है तो इसका मतलब उपभोक्ता एक वस्तु का उपभोग शून्य कर रहा है। ऐसे में यहाँ दो वस्तुओं का संयोग नहीं होगा। नेक्स्ट है दो उदासीनता वक्रों के मध्य अनेक उदासीनता वक्र होता है। नेक्स्ट है दो उदासीनता वक्र एक दूसरे को कभी नहीं काटता है। और नेक्स्ट है दो उदासीनता वक्र एक दूसरे को कभी नहीं स्पर्श करता। उदासीनता वक्र की अगली विशेषता है यह मूल बिंदु से जितना दूर होता है उससे प्राप्त होने वाला संतुष्टि उतना ही अधिक होता है और मूल बिंदु के जितना नज़दीक होता है उससे प्राप्त संतुष्टि उतना ही कम होता है। इसी के साथ मेरा आज का वीडियो समाप्त होता है। यदि मेरा वीडियो आपको अच्छा लगे तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिएगा। हम लोग फिर मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।